तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे Diploma in Music के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर Diploma in Music का course आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, आखिर यह course कितने वर्ष का course होता है, इस course का eligibility क्राइटेरिया क्या है, और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस course को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो यह सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे Diploma in Music course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। और दोस्तों अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि आखिर Diploma in Music का course आखिर होता क्या है। तो अगर आप म्यूज़िक के क्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा अच्छा इंटरेस्ट रखते हो तो यह course आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट दे सकता है, क्योंकि इस course के माध्यम से जो स्टूडेंट होता है उसको म्यूज़िक की जो स्किल्स होती हैं वो दी जाती है। तो इसमें काफ़ी डिफरेंट टाइप्स की म्यूज़िकल फील्ड्स आ जाती हैं, जिसमें आप किसी भी म्यूज़िकल फील्ड में आप जॉब कर सकते हो। अभी आपसे मैं course ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी यह course आखिर कितने वर्ष का course होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह course एक वर्ष का course होता है, जिसमें कुल दो सेमेस्टर होते हैं। अभी आपसे मैं eligibility के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस course में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इस course में एडमिशन लेने के लिए दोस्तों आपको जो 12th की क्लास है वो आपको पास करनी पड़ेगी। चाहे तो आप 10th की क्लास को पास करने के बाद भी आप इस course में एडमिशन ले सकते हो। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी अगर आप इस course को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप म्यूज़िक जर्नलिस्ट बन सकते हो, आप म्यूज़िक टीचर बन सकते हो, इसके अलावा आप ऑडियो इंजीनियर भी आप बन सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस course में आखिर किस प्रकार के सब्जेक्ट्स आप स्टडी करते हो। तो इस course में आप appreciation of music, concert, singing, different gharanas and their history, importance of music festivals etcetera subjects आप इस course के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस course में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस course के दौरान आपको करवाए जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे Diploma in Music course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी।
और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेस के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको जय वीडियो कैसी लगी? अगर आपको जय वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।